हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है मनीष गोदारा और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि paper attempt krne का सबसे सही तरीका क्या है। तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोग ये मान लीजिए कि अगर आप सारे सब्जेक्ट में 15-15 क्वेश्चंस, 15 क्वेश्चंस ईच सब्जेक्ट अगर आप करते हो सही से, तो कितने मार्क्स बनते हैं आपके? तो 15 ईच से करोगे तो टोटल 45 हो जाएंगे तीन सब्जेक्ट में, और 4 नंबर का एक सवाल है तो इससे आपको नंबर मिलेंगे 180। 180 मार्क्स में आपको अच्छा एनआईटी मिल सकता है। अगर उस पेपर का डिफिकल्टी लेवल थोड़ा ठीक हुआ तो 180 मार्क्स में आपको बहुत अच्छा एनआईटी मिल सकता है। इवन आप जनरल कैटेगरी के हो और पेपर अगर रिलेटिवली डिफिकल्ट है तो आपको अच्छा एनआईटी मिल सकता है। अब देखो, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, एक सही डायरेक्शन में तैयारी भी नहीं करते हैं और उसके बाद में एक सही डायरेक्शन से paper attempt नहीं करते हैं, और उन बच्चों को लगता है कि हर कोई सवाल करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब मैं तैयारी कर रहा था, मैं खुद आईआईटी मुंबई से पढ़ा हूं, मेरे टाइम में मेरी भी यही सोच थी एग्जाम देने से पहले तक कि हर कोई सवाल अटेम्प्ट करना है। बट एग्जाम से पहले हमारे टीचर्स ने, बहुत एक्सपीरियंस्ड टीचर्स ने हम लोगों को बताया कि आप सारे सवाल करने नहीं जा रहे हो। तो आज मैं आप लोगों को ट्रिक बताऊंगा जो मैंने अप्लाई किया। तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को क्वेश्चंस को स्कैन करना है। जैसे आपके सामने पेपर देखा तो JEE Main के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में केमिस्ट्री सबसे स्कोरिंग रहता है और केमिस्ट्री सबसे आसान भी रहता है, बिल्कुल एनसीईआरटी से आता है। तो आप सबसे पहले, मैं आपको बोलूंगा कि आप सबसे पहले केमिस्ट्री करो, क्योंकि उसमें समय कम लगेगा और आपका जो बचा हुआ समय है वो आप बाकी सब्जेक्ट्स में लगा सकते हो। तो केमिस्ट्री करते वक्त भी आप सबसे पहले ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक के सवाल करो। कोई फिजिकल केमिस्ट्री का सवाल है, थर्मोडायनेमिक्स का या आयोनिक इक्विलिब्रियम का या इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का, तो ये वाले सवाल में हो सकता है आपको कैलकुलेशन ज़्यादा लगे। तो सबसे पहले आप अगर केमिस्ट्री पेपर आप सेलेक्ट करते हो तो केमिस्ट्री में सबसे पहले उन क्वेश्चंस को स्कैन करो जो आपको लगता है कि यहाँ कम समय लगने वाला है इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक का। तो जैसे आपको एक पेज में जैसे आपको क्वेश्चंस देखे, आपको लगा कि अच्छा इस सवाल, ये सवाल होगा नहीं, ये सवाल डिफिकल्ट है, आपको आसान सवाल ढूंढने हैं 15, मतलब 15 ऐसे आसान सवाल ढूंढ लो जिसको आप वन गो में कर सकते हो। 15 क्वेश्चंस। अब आप सोचिए कि 15 क्वेश्चंस में आपके 15 इंटू फोर सिक्सटी मार्क्स पक्के हो गए। अब उसके बाद में आप फिजिक्स पे जाओ।
क्योंकि मैथ्स जब से एनटीए पेपर बनाने लगा है मैथ्स का पेपर डिफिकल्ट आता है, जो कि सभी के लिए डिफिकल्ट है, है ना। आपको उस चीज से डरने की जरूरत नहीं है कि मैथ्स का पेपर डिफिकल्ट है। तो केमिस्ट्री के बाद में फिजिक्स में जाओ, फिजिक्स में भी आप लोगों को क्वेश्चंस स्कैन करने हैं और आपको क्वेश्चंस को छोड़ना, ऐसे क्वेश्चंस जो बहुत डिफिकल्ट है या बहुत टाइम टेकिंग है, बहुत डिफिकल्ट है आपको, आपसे नहीं हो रहा तो उस पर क्रॉस लगा दो, टाइम टेकिंग है तो उस पर कुछ डॉट, कुछ ऐसा कुछ लिख दो कि अच्छा ये क्वेश्चन नंबर जो है 15 है, 16 है, ये क्वेश्चन जो है थोड़ा टाइम टेकिंग है बट बाद में हो जाएगा। तो आपको सबसे पहले 15 क्वेश्चंस ढूंढने, 15 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं आसान आसान, ठीक है। एक वन गो हो गया फिजिक्स का। फिर उसके बाद में सेम पैटर्न आपको मैथ्स पे अप्लाई करना है। अब उसके बाद में आप एक और राउंड मारो पूरे पेपर का। अब यहां तक आप लोगों को लगभग आपको लग जाएगा लगभग 2 घंटे के आसपास। अब आपके पास में 1 घंटा है, आपने अगर हर सब्जेक्ट में लगभग 15 क्वेश्चंस कर दिए तो अभी आपके 180 मार्क्स पक्के हो गए। अब आप उन सवाल को लगाओ जो थोड़े लेंदी थे, जो बहुत डिफिकल्ट थे, आपको लोगों को लग रहा है कि ऐसे सवाल में घुसना है और कुछ कोशिश करनी है, कुछ तो कर लूंगा। ऐसे सवालों को बिल्कुल छोड़ना है, अपने को करना ही नहीं है, अपने को सारे मार्क्स नहीं लाने। पेपर में कुछ क्वेश्चंस छोड़ने के लिए ही बनते हैं, उनको करना ही नहीं होता है। तो आप ईगो पे, कोई भी सवाल पे ईगो पे मत लेना। क्वेश्चन करना स्टार्ट किया और वो डिफिकल्ट आपको लग रहा है अरे यार ये तो और डिफिकल्ट जा रहा है, और डिफिकल्ट डिफिकल्ट जा रहा है, टाइम टेकिंग है, बट मैं फिर करके ही रहूंगा। ये ईगो नहीं लाना है अपने को, अपने को जो कम समय में ज़्यादा आउटपुट दे उसको करना है। तो सेकेंड राउंड में भी आप उन्हीं सवालों को लगाओगे जिसमें पहली बार आपने फॉर्मूला लगाया, आंसर नहीं आया, या आपको थोड़ा पता चल गया कि अच्छा इसको 2-3 इक्वेशन बनेगी उसके बाद में ये क्वेश्चन आ जाएगा, यूनिट वगैरह चेंज करनी पड़ेगी, लॉग वगैरह लेना पड़ेगा, है ना। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए आपने उस सवाल को एक बार के लिए छोड़ दिया था, क्योंकि आपको लग रहा था कि मैं सबसे पहले कम टाइम जो लगता है वो वाले क्वेश्चंस करने वाला हूं। तो सेकंड राउंड में आपको बहुत डिफिकल्ट नहीं करने, जो आपने बहुत डिफिकल्ट और इजी के बीच में जो सवाल थे वो वाले क्वेश्चंस ही करने। अब ये पूरा सेकंड राउंड जो है केमिस्ट्री का, फिर फिजिक्स का, फिर मैथ्स का, ये करना है, ठीक है। उसके अलावा आप लोगों को आप लोगों को ये बस दिमाग में डाल लो कि अगर पेपर मान लो बहुत डिफिकल्ट आ गया, पेपर का नॉर्मलाइजेशन होता है। अगर आपका पेपर डिफिकल्ट आता है, कोई डिफिकल्ट पेपर में आपके 150 नंबर और कोई इजी पेपर में आपके 180 नंबर हो सकता है आपको बराबर परसेंटाइल दे। जैसे मान लो एक पेपर हो गया, एक पेपर हुआ कोई 25 तारीख, 24 तारीख को एक पेपर हुआ, और उस पेपर के जो वो पेपर बहुत आसान हुआ और आपका पेपर है मान लो ट्वेंटी सेवन्थ को, ट्वेंटी सेवन से पहले आपने दो चार पेपर देखे और पता चला कि बहुत आसान है, और पता चला आप वाला जो पेपर खोलते आपको लगा अरे यार ये तो बहुत डिफिकल्ट हो गया, ये तो मेरे साथ में बहुत नाइंसाफ़ी हुई। तो उस टाइम आप अपने मन को ये बोलना कि देखो ये रिलेटिव ग्रेडिंग है, रिलेटिव स्कोर आएगा, नॉर्मलाइजेशन होगा, इस डिफिकल्ट पेपर में कम मार्क्स से भी अच्छे परसेंटाइल आ जाएंगे, तो आपको ज़्यादा चिंता नहीं करनी। आपको ये नहीं सोचना है कि अगर मेरा कल पेपर आ जाता, कल वाला पेपर आसान था, आज वाला पेपर डिफिकल्ट है, तो कल हो जाता तो मैं फोड़ देता, ऐसा नहीं सोचना है। डिफिकल्ट आएगा तो उस जो उस उस जो उस टाइम जो जो उस टाइम जितने भी बच्चे एग्जाम देंगे उन सभी के लिए वो डिफिकल्ट है, तो उनके हिसाब से रिलेटिव आपको ग्रेडिंग दी जाएगी, रिलेटिव स्कोर दिया जाएगा, नॉर्मलाइजेशन के बाद में आपका रैंक वैसा ही आएगा। दूसरी बात, अगर आपका पेपर बहुत आसान आ जाता है तो आप प्लीज प्लीज ये मत सोचिएगा कि बहुत आसान पेपर आ गया तो आप लोग सारे क्वेश्चंस करने बैठ जाओगे, ऐसा नहीं करना है, ऐसा नहीं करना। मैंने एक पेपर में ऐसा किया था, इसरो का एक अलग से एग्जाम होता था आई सेट, है ना, और उसमें मेरे को ऐसा लगा था कि यार ये बहुत आसान है, इसमें तो मैं फोड़ूंगा पूरा ही, और मैं बैठ गया था, हर सवाल को करने लग गया था, मेरे को आसान लग रहा था और मैं मेरे को लगा यार इस पेपर को तो मैं एकदम फोड़ दूंगा, है ना। तब तक जेई एडवांस्ड हो चुका था, मेरे को लगा अब तो इसमें ऑल इंडिया रैंक बढ़िया मारते हैं, है ना, अंडर सो मारते हैं, और मैं सारे अटेम्प्ट करने लग गया और उसकी वजह से वहाँ मेरी रैंक अच्छी नहीं आई। सारे अटेम्प्ट करने के चक्कर में मेरे नेगेटिव हो गए। तो अगर आपको पेपर आसान लगे तो बिल्कुल भी ऐसा जोश में आके ऐसा बिल्कुल मत करना कि जल्दी जल्दी करने लग गए। दूसरी बात, आपके पास वाले सीट पे आपके आगे चाहे कोई दूसरा इंसान बैठा है और आपको लग रहा है वो जल्दी जल्दी कर रहा है और तुम कर नहीं रहे हो, या वो बहुत आलस दिखा रहा है तुम नहीं कर रहे हो, तो अगर कोई सामने वाला आलस दिखा रहा है उससे सवाल हो ही नहीं रहे, तो तुम्हें जोश में नहीं आना है। एक बात, अगर सामने वाला, आसपास वाला, आगे वाला बहुत तेजी से सवाल कर रहा है तो आपको ये सोचना है कि भाई ये मेरी सीट नहीं लेके जाएगा, है ना, ये मेरे लिए, ये ऐसे तो बहुत सारे बच्चे हैं, मेरे को हर कोई बच्चे से कंपटीशन नहीं है, मेरे को उसको देख के उदास नहीं होना है। बस आप ये सोचना है कि मैंने जितनी तैयारी की है ना उसका मैं मैक्सिमम आउटपुट आज देख के जाऊंगा, मैं फालतू की इधर उधर की गलतियां नहीं करूंगा, लोगों को देख के अपना मन चेंज नहीं करूंगा, लोगों को देख के अपनी स्पीड चेंज नहीं करूंगा। तो कुल मिला के मैं अभी समराइज कर देता हूं कि जो मैंने पूरा बताया है वीडियो में। सबसे पहले इजी सवाल करने हैं केमिस्ट्री के, फिर इजी सवाल फिजिक्स के, फिर इजी सवाल मैथ्स के, उसके बाद में थोड़े डिफिकल्ट है उन सवालों को अटेम्प्ट करना है। अगर पेपर बहुत ईजी आ गया तो सारे क्वेश्चंस करने की कोशिश मत करना, बहुत ईजी आया तो आपको ये सोचना है कि इसमें एक्यूरेसी बहुत बड़ा रोल प्ले करेगी।
सही सवाल बहुत बड़ा रोल प्ले करी। बहुत डिफिकल्ट आ गया है तो आपको उसमें भी डरने की बात नहीं है। आप ये सोचना कि एनटीए नॉर्मलाइज करेगा और नॉर्मलाइजेशन के बाद में रैंक वैसे ही मिलती रहेगी। तो दोस्तों डाउटनट आपका पूरे टाइम तक साथ देगा, जब तक तुम्हारा फाइनल एग्जाम जेईई एडवांस्ड नहीं हो जाता तब तक हम लोग आपके साथ में खड़े हैं। That's all for today, bye bye, good luck.